प्यारे बच्चों, NCERT coaching में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आग क्या है और आग आपदा से के उत्पन्न होने के कारण जानेंगे, यानी किन कारणों से आग उत्पन्न होती है। तो आइए फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए आग, देखिए बच्चों, जो आग होती है वो बहुत ही खतरनाक होती है। क्यों? क्योंकि जो भूकंप होता है, बाढ़ होती है और, और सूखा, इन सबसे मिलकर जितने लोगों की मृत्यु नहीं होती उससे कई अधिक लोगों की मृत्यु आग में जलकर हो जाती है। तो यही आपको यहाँ पर नोट कर लेना है। देखिए बच्चों, आपको बड़े गहराई से ध्यान से सुनना है। मेरा प्रयास रहेगा मैं आपको शत प्रतिशत याद करवा दूं। तो क्या लिखेंगे? आग अत्यधिक खतरनाक होती है। भूकंप, बाढ़, सूखा से मिलकर जितनी मृत्यु नहीं होती उससे कई अधिक मृत्यु आग के कारण होती है। ये सेट हो गया आपका। अब देखिए, परीक्षा में आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि आग आपदा उत्पन्न होने के कारण बताइए। क्लियर है? तो आग आपदा के उत्पन्न होने के कारण बड़े ही सिंपल है, बहुत सारे कारण है, पर मैंने ऐसे ऐसे कारण छोटे छोटे सिंपल सिंपल कारण लिए हैं जो कि आपकी परीक्षा में अंक भी दिलवा देंगे और आपको सरल भी पड़ेंगे। देखिए नंबर एक है बिजली के हीटर पर खाना बनाने के कारण। पहला कारण है, ये सारी हमारे दैनिक जीवन हमारे आसपास की घटनाएं हैं बच्चों, और ध्यान से सुनिएगा आप, ये एक या दो बार में याद हो जाएगा। देखिए बिजली के हीटर पर खाना बनाने के कारण भी आग लगती है। हाँ, कूड़े करकट में आग लगने के कारण भी आग आपदा आती है। आग आपदा मतलब आग का भयानक रूप लेना, है ना, जिसके कारण क्या होती है, जनधन की हानि हो, बस सीधी सी बात नुकसान रहे, उसे बोलेंगे आग आपदा। तो बिजली के हीटर पर खाना बनाने के कारण, कूड़े करकट में आग लगने के कारण, घर में कोई ज्वलनशील पदार्थ रखने के, जैसे पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, है ना, तो गैस की टंकी हो गई, ये सब ज्वलनशील पदार्थ ही है, हैं, इनके पास आसपास की थोड़ी बहुत आग चली जाए तो चिंगारी उत्पन्न, चिंगारी भी चली जाती है, ये आग का रूप ले लेते हैं। क्लियर है? तो घर में कोई ज्वलनशील पदार्थ रखने के कारण और अनेक उपकरणों को एक ही तार में लगाने के कारण। बहुत सारे उपकरण हैं, उनको सभी को क्या करेंगे, एक ही तार में लगा देंगे बहुत सारे लोग, तो उसके कारण क्या होती है, शॉर्ट सर्किट बोलते हैं जिसे, लाइट फॉल्ट हो जाती है और अंत में आग लग जाती है। अब कई बार ऐसा होता है कि तार कमजोर होते हैं, उसके कारण भी आग लग जाती है घर में, और बारूदी पदार्थ के कारण, क्लियर है, बारूदी पदार्थों के कारण हो गया। ये अधिकांश मैंने पॉइंट घर के में आग लगने के कारण के लिए क्यों लिए, क्योंकि ये आपका प्रश्न इस प्रकार पूछा गया है कि घर में आग आपदा उत्पन्न होने के कारण बताइए, और पिछले अगले वीडियो में हम जानेंगे कि घर में यदि आग लग जाए तो उससे बचाव के कोई चार उपाय बताइए। इस कारण से मैंने यहाँ पर पॉइंट बहुत सारे आपके घर वाले लिए हैं। क्लियर है? तो नंबर एक क्या है, बिजली के हीटर पर खाना बनाने के कारण हो गया।
कूड़े करकट में के ढेर में जो आग लगने के कारण और घर में ज्वलनशील पदार्थ रखने के कारण, अनेक उपकरणों को एक ही तार में लगाने के कारण, तारों के कमजोर, यदि तार कमजोर है तो उसके कारण भी, और बारूदी पदार्थों के कारण। देखिए बच्चों, वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैंने जल्दी जल्दी थोड़ा सा बता दिया है। अब आप इसे नोट कर लीजिएगा, थोड़ा बहुत याद हो चुका होगा। और हालांकि बच्चे मैं समझता हूँ कि पूरी तरह याद अभी नहीं होता होगा, क्योंकि जरा सी देर में दो या तीन मिनट में कोई वीडियो आपको याद थोड़ी होगा, वो तो मैं भी समझता हूँ इस बात को, पर मैं जल्दी जल्दी वीडियो बना रहा हूँ। आप ये क्या दो बार पढ़ लीजिएगा, सिंपल है, इस कारण से आप याद खुद कर सकते हैं। देखिए तो ये आपका यहाँ पर आग है और इसके बाद में ये आप अच्छे से कंप्लीट करिएगा इन्हें और परीक्षा की अच्छे से अच्छी तैयारी करिएगा। अगले वीडियो भी मैं जल्दी ही अपलोड करता जाऊंगा।